हेलो एंड welcome friends, मैं रमन हाजिर हूं आपके लिए नई और बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप Google Map की हिस्ट्री को कैसे delete कर सकते हैं। चाहे तो आप उसे मैनुअल delete करना चाहें तब भी कर सकते हैं, अगर आप उसको ऑटो delete करना चाहें तो तब भी उसे delete कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं स्टेप बाय स्टेप के Google Map की हिस्ट्री को कैसे delete करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर अपना Google Map ओपन कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मेरे पास मैप्स की ऑप्शन आ रही है, मैं यहाँ पर इसे ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसे ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का हमारे पास यहाँ पर इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर जो भी आपके यहाँ पर लोगो शो हो रहा है आपको वहाँ पर क्लिक करना है। ये देखिए, यहाँ पर मेरी आईडी, मेरे चैनल का लोगो यहाँ पर शो हो रहा है, तो मैं सिंपली सा इस लोगो पर क्लिक कर देता हूँ। तो चलिए जी, लोगो पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, हमारे पास एक ऑप्शन आ जाती है your timeline. तो चलिए जी, your timeline पर हम ओके कर देते हैं। तो your timeline पर फ्रेंड्स ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आ जाएगी टुडे, कि आज आपने क्या सर्च किया वो चीज़ यहाँ पर आ जाएगी। हमने यहाँ पर कुछ भी सर्च नहीं किया। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट पर चले जाना है। ये देखिए यहाँ पर थ्री डॉट पर, तो चलिए जी थ्री डॉट पर चले जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर चले जाना है हमें सेटिंग एंड प्राइवेसी। तो चलिए जी सेटिंग एंड प्राइवेसी को ओपन कर लेते हैं। तो इसके बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पर चले जाना है थोड़ा सा नीचे। यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आ जाती है ऑटोमेटिकली delete लोकेशन हिस्ट्री। तो चलिए जी इस पर ओके कर देते हैं। अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पर delete पर करना चाहें तो आप सीधा delete भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर जो भी आपने अभी तक लोकेशंस लगाई हैं या आपने उनको सर्च किया है वो सभी आप यहाँ से delete कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ऑटो में delete करना चाहें तो आप यहाँ पर ऑटो पे delete कर सकते हैं। चलिए जी ऑटो वाला ओपन कर लेते हैं। दूसरे दोनों तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इजी हैं, ये थोड़ा सा ऑटो वाला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए मैं आपको ऑटो वाला सबसे पहले बता रहा हूँ। तो अभी यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ओपन होने के बाद हमारे पास कुछ इस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो गया। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस पर टिक कर देना है ऑटो वाले पर। उसके बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, आपको तीन मंथ का करना है, अठारह मंथ का करना है या थर्टी सिक्स मंथ का करना है। तो चलिए जी मैं यहाँ पर अठारह मंथ ही रखता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स सिंपली से आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर ओके कर देना है। तो जो आपकी हिस्ट्री होगी वो यहाँ पर ऑटो delete पर लग जाएगी। तो मैं यहाँ पर ऑटो delete पर नहीं लगाना चाहता, तो इसलिए मैंने यहाँ पर डॉट ऑटो delete पर लगा दिया। तो चलिए जी, उसके बाद फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं delete हिस्ट्री। तो इस पर ओके कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर फ्रेंड्स आपको डेट डालनी है कि आपको किस डेट से लेकर किस डेट तक आपको जो भी अपनी हिस्ट्री है वो delete करनी है। तो आप यहाँ पर भी डेट सेट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर कैलेंडर के हिसाब से, और नीचे भी आप यहाँ पर इस पर टैप करके कैलेंडर के हिसाब से यहाँ पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर ओके कर देना है। तो चलिए जी इस तरीके से फ्रेंड्स आप यहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात कर लेते हैं यहाँ पर delete are location history. तो चलिए जी इस पर ओके कर लेते हैं।
उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सिंपली सा टिक करना पड़ेगा और उसके बाद आपको यहाँ पर delete के ऑप्शन पर ओके कर देना है। तो इस तरीके से जो आपकी हिस्ट्री है वो यहाँ से delete हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आपको पूरा कंप्लीट अच्छे से अच्छे तरीके से बताने की कोशिश की है। अगर फ्रेंड्स आपका यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन होता है, कुछ भी अगर आपको नहीं समझ आता, आपको कुछ भी चीज़ पूछनी है तो आप नीचे comment कर देना, नेक्स्ट डे आपको उस टॉपिक के ऊपर वीडियोस मिल जाएंगी। तो अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए कुछ ना कुछ नॉलेजफुल रही तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching, have a nice day. Waheguru ji का खालसा, श्री वाहिगुरू जी की फतेह।